Sansani of India.
Civil lines में बिल्डर रामकिशोर अग्रवाल की हत्या व लूट के ब्लाइंड मामले को क्राइम ब्रांच anti robbery and snatching cell Shakarpur की टीम ने लगभग 300 सीसीटीवी कैमरे और आरोपी के मेट्रो कार्ड की मदद से सुलझा लिया है। वायरल हुए सीसीटीवी वीडियो में आरोपी अपने साथी के साथ अग्रवाल के घर की दीवार को फांदते हुए नजर आया था। पुलिस इस आरोपी तक कैसे पहुंची, इसकी कहानी बड़ी दिलचस्प है और इसमें दिल्ली मेट्रो के स्मार्ट कार्ड की अहम भूमिका रही। हत्याकांड की साजिश अग्रवाल के यहां 2 साल पहले घरेलू सहायक रह चुके एक नाबालिग ने अपने दोस्त के साथ मिलकर रची थी। उसने अग्रवाल की हत्या सिर्फ इसलिए कर दी क्योंकि 20,000 रुपये चोरी करने के आरोप में रामकिशोर अग्रवाल ने उसे नौकरी से निकाल दिया था। लेकिन आरोपी का कहना है कि चोरी का झूठा आरोप लगाकर उसे बिल्डर ने निकाला था। इसी बात को लेकर आरोपी ने मन में रंजिश पाल ली थी। साथ में उसे पता था कि पीड़ित के पास काफी नकदी रहती है, इसलिए वो पिछले 2 वर्षों से घर लूटने और अमीर बनने की योजना बना रहा था। हत्याकांड में पकड़े गए दोनों नाबालिग बिहार के मधुबनी जिले के रहने वाले हैं। इसमें एक के पिता बिल्डर की गाड़ी चलाते थे। नाबालिग के पढ़ाई लिखाई न करने पर उन्होंने ही बेटे को घरेलू सहायक के रूप में रखवा दिया था। Ravinder Singh Yadav, special commissioner of police crime ने बताया कि दिनांक 1 मई 2022 को सुबह लगभग 6:10 पर हाउस नंबर 1 रामकिशोर मार्ग, सिविल लाइंस में 77 वर्षीय रामकिशोर अग्रवाल खून से लथपथ अपने बिस्तर पर पड़े मिले थे। उन्हें तुरंत trauma centre, civil lines, Delhi ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया था। मृतक के कमरे से कुछ गत्ते के डिब्बे भी गायब मिले जिनमें नकदी थी। सुरक्षा गार्डों में से एक ने सुबह करीब 6:05 पर 2 लोगों को मृतक के घर से भागते हुए देखा। जब सुरक्षा गार्ड ने चोर चोर चिल्लाया तो उसे पिस्टल से धमकाया गया। तुरंत ही एफआईआर संख्या 227/22 धारा 302, 397/34 के तहत मामला दर्ज किया गया और जांच शुरू की गई। जांच टीम को मौके से सब्जी काटने वाला एक चाकू और एक मोटरसाइकिल का हेलमेट भी मिला था और एक सीसीटीवी फुटेज में 2 व्यक्ति अग्रवाल के घर की दीवार को फांदते हुए नजर आए थे। नृशंस हत्या और लूट की गुत्थी को जल्द से जल्द सुलझाने और आरोपियों को दबोचने के लिए कई टीमों का गठन किया गया।
इस महीने की 1 तारीख को सुबह में नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट के सिविल लाइंस इलाके में एक 76 साल के बुजुर्ग रामकिशोर अग्रवाल जी की नृशंस हत्या हुई थी। ये जैसे ही सुबह में नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट को ये इंफॉर्मेशन मिली, तुरंत ही पुलिस के सीनियर अफसरान और तमाम इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स ये मौके पे पहुंचे।
सीन ऑफ क्राइम को इंस्पेक्ट किया और वेरियस टीम्स बनाकर एक पेशेवर प्रोफेशनल तरीके से इन्वेस्टिगेशन की शुरुआत की।
टीमों ने सबसे पहले परिवार के सभी सदस्यों, नौकरों, सोसाइटी के गार्ड से लंबी पूछताछ की। क्राइम सीन से जांच टीमों को इतना तो साफ हो गया था कि वारदात को अंजाम किसी ऐसे व्यक्ति ने दिया है जिसको सोसाइटी के सभी रास्तों और कोठी के अंदर और बाहर के चप्पे चप्पे की अच्छी जानकारी है। स्टाफ और आसपास के लोगों से पूछताछ के अलावा एक टेक्निकल टीम पूरे इलाके और आसपास के सीसीटीवी फुटेज को खंगाले में लगी हुई थी।
उसके साथ ही क्योंकि जिस तरह का सीरियस ऑफेंस था उसको देखकर दिल्ली पुलिस ने कि वेरियस यूनिट्स, जो तमाम यूनिट्स हैं उस यूनिट्स को काम में लगा दिया गया और वेरियस टीम्स बनकर डिस्ट्रिक्ट की, क्राइम ब्रांच की और अदर यूनिट्स की भी।
जैसा स्पेशल सीपी एलओ भूपेंद्र पाठक जी ने बताया, इसमें दिल्ली पुलिस की अनेक टीम्स काम कर रही थी। क्राइम ब्रांच में हमने DCP Rohit Meena, ACP Arvind Kumar, inspector Arun Sindhu की टीम को लगाया था। और भी बहुत टीमें थी, लेकिन इस टीम ने काफ़ी बेहतरीन काम किया इसमें, और दिन रात 3 दिन तक ये लोग लगातार काम करते रहे।
मामले को जल्द से जल्द सुलझाने के लिए SD Mishra additional CP crime और रोहित मीना डीसीपी क्राइम की सुपरविजन व Arvind Kumar ACP crime branch anti robbery and snatching cell Shakarpur के नेतृत्व में inspector Arun Sindhu, SI Rajkumar, ASI Chandraprakash Subhash, Ravinder, Pramod, head constable Gaurav Tyagi, Shashikant, Jitendra, Anangpal, Deepchand, Narendra, Anuj, Kuldeep, Shashikant, constable Surendra, Parminder और अरविंद की एक टीम का गठन किया गया। इंस्पेक्टर अरुण सिंधु की टीम ने क्राइम सीन से लेकर सोसाइटी में आने जाने वाले सभी रूटों के सीसीटीवी फुटेजों को बारीकी से स्कैन किया। टीम ने वारदात से कुछ दिन पहले के भी सीसीटीवी फुटेजों को खंगाला, जिसमें दो सस्पेक्ट क्राइम सीन के आसपास रेकी करते नजर आए। दोनों सस्पेक्टों ने अपना चेहरा ढक रखा था तो इसलिए उनकी पहचान नहीं हो पा रही थी। टीम को सीसीटीवी फुटेजों से पता चला कि आरोपी वारदात से एक दिन पहले भी बाइक से सोसाइटी के अंदर तो घुसे थे, लेकिन बाइक को सोसाइटी के अंदर ही कहीं खड़ा करके पैदल वापस लौट गए थे। और अगले दिन आरोपी ई रिक्शा से जल्दी सुबह सोसाइटी में आए और वारदात को अंजाम देकर पहले से सोसाइटी के अंदर खड़ी बाइक से भाग गए। इंस्पेक्टर अरुण सिंधु की टीम ने वारदात से एक दिन पहले का आरोपी के पैदल लौटने वाले सभी रास्तों पर लगे सीसीटीवी फुटेजों को खंगाला। सीसीटीवी फुटेजों से आरोपी का पीछा करते करते team civil lines metro station तक पहुंच गई। टीम ने मेट्रो पुलिस की मदद से सिविल लाइंस मेट्रो स्टेशन के अंदर लगे सीसीटीवी कैमरों को खंगाला। सीसीटीवी फुटेज में आरोपी मेट्रो में जाने के लिए अपना मेट्रो कार्ड पंच करते दिखाई दिया। दिल्ली मेट्रो के सभी मेट्रो कार्ड की यूनिक आईडी होती है। इसकी बदौलत किसी भी मेट्रो स्टेशन से प्रवेश और निकास का समय ऑनलाइन दर्ज होता है।
इंस्पेक्टर अरुण सिंधु की टीम ने मेट्रो पुलिस के स्पेशल स्टाफ की टीम की मदद से आरोपियों के मेट्रो कार्ड की ट्रैवल हिस्ट्री निकलवाई और अलर्ट पर डलवाया ताकि दोबारा इस्तेमाल होने पर उसकी लोकेशन पता चल सके। मेट्रो कार्ड डिटेल से जांच टीम को पता चला कि आरोपी आने जाने के लिए मेट्रो का ज्यादा इस्तेमाल करते हैं।
जो सीसीटीवी का जो पीस ऑफ इंफॉर्मेशन था वो, और उसके साथ जो तमाम जो एसलेंट का जो आइडिया आया, उसके बाद जो मूवमेंट है उसका जो सीसीटीवी के थ्रू और जो शुरू के इंफॉर्मेशन है उसके आधार पर हर छोटे इंफॉर्मेशन को डोवटेल करके उसे जक्स्टापोज करके एक जो इंसिडेंस है और जो इन्वेस्टिगेशन है उसको एक दिशा दी गई। सैकड़ों सीसीटीवी को खंगाला गया और उसके बाद जो रास्ता है, जो रूट है एसलेंट का, वो आइडेंटिफाई किया गया और जितने भी तरह के जो टेक्निकल इंफॉर्मेशन है बेस्ड ऑन इलेक्ट्रॉनिक प्रिंट्स, उस सबको इकट्ठा कर जो मेट्रो के मूवमेंट्स हैं, जो उसका अदरवाइज मूवमेंट है, कर कर जो दिल्ली पुलिस का जो जॉइंट टीम है जिसमें crime branch, district police, north district की जो है वो, मेट्रो पुलिस और भी बहुत सारे यूनिट्स, सबके जॉइंट एफर्ट से 2 जुवेनाइल्स को एप्रीहेंड किया गया है और इस केस का खुलासा हुआ है।
2 मई को मेट्रो में सफर नहीं किया, लेकिन 3 मई मंगलवार को दिल्ली यूनिवर्सिटी मेट्रो स्टेशन पर जैसे ही कार्ड का इस्तेमाल किया, इसकी जानकारी पुलिस को मिल गई। Anti robbery and snatching cell Shakarpur की टीम ने तेजी से कार्रवाई करते हुए डीएमआरसी स्टाफ की मदद से राजीव चौक मेट्रो स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर संदिग्ध को दबोच लिया। पूछताछ के दौरान संदिग्ध ने अपने एक साथी के साथ वारदात को अंजाम देने की बात कबूल कर ली। आरोपी की निशानदेही पर उसके दूसरे साथी को गांव मुकुंदपुर दिल्ली से दबोच लिया। आरोपियों के घर की तलाशी के दौरान रुपए से भरा एक बैग जिसमें पीड़ित के घर से लूटे गए 10,37,000 नकद, कुछ विदेशी मुद्रा, 2 घड़ियां और कुछ गहने बरामद किए गए। इसके अलावा दोनों आरोपियों के कहने पर अपराध में इस्तेमाल की गई मोटरसाइकिल को भी गांव मुकुंदपुर दिल्ली के इलाके से बरामद कर लिया गया। लूट की रकम में से 25,000 दोनों खरीदारी में खर्च कर चुके थे। जांच में पता चला कि दोनों आरोपी नाबालिग हैं। विशेष पुलिस आयुक्त दीपेंद्र पाठक का कहना है कि पुलिस अदालत से अपील करेगी कि इस मामले में आरोपियों को बालिग मानते हुए उन पर केस चलाया जाए। पूछताछ में जांच टीम को पता चला कि गिरफ्तार दोनों आरोपियों में से एक के पिता बिल्डर की गाड़ी चलाते थे। नाबालिग के पढ़ाई लिखाई न करने पर उन्होंने ही बेटे को घरेलू सहायक के रूप में पीड़ित के घर रखवा दिया था। हालांकि करीब 3 माह बाद ही घर में हुई एक चोरी के मामले में नाबालिग का नाम सामने आने पर बिल्डर ने उसे निकाल दिया था।
बाद में उसके पिता ने भी नौकरी छोड़ दी थी। गिरफ्तार नाबालिग आरोपी ने पुलिस को बताया कि चोरी का झूठा आरोप लगाकर उसे बिल्डर ने निकाला था, इसलिए उसने उसी दिन बिल्डर की हत्या करने का निर्णय कर लिया था। वहीं महंगे शौक भी पूरे करना चाहता था, इसलिए हत्या के साथ ही लूट की भी साजिश रच डाली। हत्याकांड को अंजाम देने के लिए उसने पहले दिल्ली में ही भरोसेमंद साथी की तलाश की, लेकिन कोई दोस्त इसके लिए तैयार नहीं हुआ। इसके बाद उसने अपने पैतृक गांव के रहने वाले बचपन के दोस्त को साजिश में शामिल किया। एक सप्ताह पहले उसे वारदात को अंजाम देने के लिए दिल्ली बुला लिया। उसे रहने के लिए मुकंदपुर में किराए का घर दिलवा दिया। वारदात को अंजाम देने के लिए दोनों ने लाजपत राय मार्केट से एक खिलौना पिस्तौल और चावड़ी बाजार से सब्जी काटने वाले 2 चाकू खरीदे। आरोपियों ने बताया कि हत्याकांड को अंजाम देने के लिए उसने पहले यूट्यूब पर बिना चाबी के बाइक स्टार्ट करने का तरीका सीखा। इसके बाद उसने साथी के साथ मिलकर 28 अप्रैल को वजीराबाद इलाके से बाइक चोरी की। शनिवार की रात 10 बजे बाइक को बिल्डर की कोठी के बाहर खड़ा कर दिया और दोनों मेट्रो से घूमने चले गए। दरअसल उसे पता था कि सुबह 5 बजे गार्ड बाइक लेकर उसे कॉलोनी में प्रवेश नहीं करने देगा। पूछताछ में जांच टीम को पता चला कि घरेलू सहायक के रूप में काम करने की वजह से किशोर को पता था कि शनिवार की रात पार्टी आदि करने की वजह से परिवार के सदस्य सुबह देर तक सोते हैं। वहीं बिल्डर राम किशोर करीब 5 बजे लान में टहलने के लिए दरवाजा खोलेंगे। योजना अनुसार दोनों 1 मई की सुबह तड़के कोठी पर आ गए। चारदीवारी से छलांग लगा दोनों परिसर के अंदर घुस गए। गार्ड को एक कमरे में सोते देख दरवाजे की बाहर से कुंडी लगा दी। इसके बाद दोनों राम किशोर अग्रवाल के कमरे में घुस गए। उस समय वह टीवी देख रहे थे। दोनों ने उन्हें दबोचकर गर्दन काट दी और पेट तथा गर्दन पर भी चाकू से वार कर हत्या कर दी। हत्या के बाद दोनों ने लकड़ी की अलमारी खोल उसमें रखी नकदी और जेवर लूट लिए और कोठी के बाहर पहले से खड़ी बाइक लेकर फरार हो गए। पहला नाबालिग आरोपी बिहार के मधुबनी का रहने वाला है। इसका जन्म और पालन पोषण गांव वजीराबाद, दिल्ली में हुआ है। उसने 9वीं तक पढ़ाई की। उसने अपने पिता की सिफारिश पर मृतक के घर पर 3 महीने तक काम किया। दूसरा नाबालिग आरोपी भी बिहार के मधुबनी के उसी गांव की रहने वाली है। उन्होंने 10वीं तक की पढ़ाई बिहार बोर्ड से की है। वह नाबालिग आरोपी का बचपन का दोस्त है, जिसने उसे उज्जवल भविष्य व जल्दी पैसा कमाने का लालच देकर इस अपराध को करने के लिए राजी किया। Sansani of India network.
Crime कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेष में हो सकता है। रहें हर पल चौकस और साथ ही क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए sansani of India YouTube channel को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना न भूलें।
कड़ी नजर, खरी खबर, और सच दिखाने की हिम्मत, सच दिखाते हैं हम। sansani of india हिंदी साप्ताहिक न्यूज़पेपर हर रविवार आपके द्वार, जो आप तक पहुंचाता है क्राइम से जुड़ी सभी खबरें सिर्फ 5 रुपए में। कहीं डर तो कहीं दर्द, कहीं आत्महत्या तो कहीं हत्या, कहीं साजिश तो कहीं रंजिश। हर जुर्म का करेंगे पर्दाफाश। देखें हर रोज रात 10:30 बजे sansani of india. राष्ट्रीय राजधानी नई दिल्ली से प्रकाशित हिंदी दैनिक समाचार पत्र विजय न्यूज हर रोज आपको कराता है देश विदेश, खेल, कारोबार और आपके आसपास की घटनाओं से रूबरू मात्र 2 रुपए में। विजय न्यूज की खबरें हिंदी में पढ़िए कहीं भी कभी भी। बस लॉग इन करें www.vijaynews.in।